इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा फ्रेंड्स कि cc और bcc क्या होता है, इनका मतलब क्या होता है, इनका क्या काम होता है ईमेल में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और techmyindia यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो जब भी आप ईमेल भेजते होंगे तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं इंटरफेस है ईमेल का। फ्रॉम में हम लिखते हैं खुद का ईमेल, हमारा ईमेल एड्रेस जिससे हम भेज रहे हैं। टू में हम उस इंसान का ईमेल एड्रेस भेजते हैं, लिखते हैं जिसको हमको भेजना है। तो फिर बात आती है कि cc और bcc का क्या काम होता है, इनको हम कैसे यूज कर सकते हैं, यही सीखेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो आते हैं बात cc और bcc पे, उससे पहले आ जाते हैं हम पहले सब्जेक्ट और कंपोज में लिख लेते हैं कुछ। तो यहाँ पे मैंने सब्जेक्ट यहाँ पे लिख दिया और ये हमारे बॉडी है हमारी ईमेल का। cc का मतलब होता है carbon copy. For example to में मैं कोई ईमेल एड्रेस लिख देता हूँ, तो ये एक ईमेल एड्रेस मैंने टू में लिखा, तो जो मैं ये अभी ईमेल भेजूँगा वो सीधे सीधे टू को चला जाएगा। ये हमारा मेन ईमेल एड्रेस है। cc में हम उन लोगों के ईमेल एड्रेस लिखते हैं जिनको हमको सेम मेल भेजना है जो हमने इस ईमेल को भेजा था, यानी टू वाले को जो हमने ईमेल भेजा था वही सेम ईमेल अगर हमको किसी और को भेजना है तो हम cc में उन लोगों का ईमेल एड्रेस यहाँ पे लिख देंगे। तो हम यहाँ पे कुछ लिख देते हैं, कुछ ईमेल एड्रेस। तो अब आप अच्छे से इस एग्जाम्पल को समझ पाइएगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रॉम में हमारा ईमेल एड्रेस है, टू में जिसको हमको भेजना है मेन इंसान का उसका ईमेल एड्रेस है, और cc में उन लोगों का ईमेल एड्रेस है जिनको हमको सेम ईमेल भेजना है जो हम टू वाले को भेजेंगे। और bcc का मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी, यानी कि अगर हम bcc से किसी को मेल भेजते हैं तो bcc में जो ईमेल एड्रेस है उसको ये नहीं पता लगेगा कि हमने जो ईमेल भेजा है वो इन लोगों को सेंड हुआ है, cc वालों को सेंड हुआ है। यानी कि जो नीचे मैंने मैंने लिखा hi there how are you, ये bcc वाले को पता नहीं चलेगा कि मैंने take my way at Gmail और tech my tips Gmail dot com को भेजा, ये बात पता नहीं लगेगी। तो ये होता है cc और bcc का काम। लेकिन जब cc वाले जब अपना ईमेल ओपन करेंगे तो cc वाले को पता लग जाएगा कि इसका मैंने ये ईमेल Raman Kumar one four nine one two को भी भेजा है और, और take my tips at Gmail को भी भेजा, यानी इन दोनों को पता लग जाएगा कि इसको मैंने ये ईमेल भेजा है और इसको ईमेल ये मैंने भेजा है। लेकिन जो bcc में है वन फोर नाइन, इसको ये पता नहीं लगेगा कि मैंने इन दोनों को भी ईमेल भेजा है सेम। तो ये काम होता है मेन cc और bcc का। cc मतलब कार्बन कॉपी, bcc मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी। इसका यूज हम कर सकते हैं जब हमको बहुत सारे मेल्स किसी को भेजने हैं तो हम cc का यूज़ कर सकते हैं और bcc का यूज़ कर सकते हैं तब जब हमको किसी को भेजना हो लेकिन उसको पता नहीं लगना चाहिए कि सेम ईमेल मैंने किसी और लोगों को भी भेजा है, तो ये काम आप इसमें ला सकते हैं। तो ये था सिंपल सा एक एक्सप्लेनेशन मेरा कि क्या होता है cc और bcc और क्या इसका यूज है, कैसे इसको यूज करते हैं। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, आप सीख गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, आपको कुछ सीखने को मिला है नया, तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में। और ऐसे वीडियो मैं लाते रहता हूँ तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।